Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Medical and Nurses Hub. My name is Kirti. तो कुछ लास्ट दिनों से जो वीडियोस हैं कंटिन्यूस नहीं आ पा रहे थे कुछ हेल्थ इशू के कारण, बट अभी आपकी जो सीरीज़ रहेंगी कंटिन्यू रखी जाएंगी। जिनका भी 9 सितंबर को पेपर होने वाला है, आई थिंक UP CHO का पेपर है 9 सितंबर को, और 6 सितंबर को जिनका ग्वालियर GMC के लिए पेपर है। जो भी लोग CHO और GMC के लिए पीडीएफ लेना चाहते हैं आप डायरेक्ट मेरे व्हाट्सएप नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। इंस्टा मोजो की लिंक भी दी हुई आपको दी जाएगी, तो आप वहां से भी पीडीएफ परचेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी रिसेंट में UP CHO का पेपर होने वाला है, UPPSC का, CRPF का, अलग-अलग जगह GMC के पेपर हो रहे हैं। और अभी रिसेंट में सागर मेडिकल, जो सागर का जो बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज है वहाँ के लिए डेट एक्सटेंड की गई है फॉर्म फिलअप के लिए। तो जिन भी लोगों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है वो वहाँ के लिए फॉर्म फिलअप कर दें। और रही बात NORCET की, तो इसका नोटिफिकेशन भी बहुत ही जल्दी आ जाएगा। तो यहाँ पर इस सीरीज़ में जो एमसीक्यू रहेंगे वो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगे। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करें। तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन रहेंगे आपके जो अपकमिंग एग्ज़ाम होंगे उनमें हेल्पफुल रहेंगे। बहुत ही जल्दी अभी 1 सितंबर को ही जो एम्स एम्स के जितने प्रीवियस पेपर थे वो आपके पास लाए जाने थे, बट कुछ प्रॉब्लम्स के कारण एक दो दिन का टाइम और लग जाएगा। बट इसी वीक में या फिर वीक एंड तक आपके लिए एम्स के एटलीस्ट 35 पेपर हैं जो प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। सभी पीडीएफ फॉर्मेट में रहेंगे और सभी ओरिजिनल पेपर रहेंगे, जिससे आपको आपके एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी। चलिए इस सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, the shunt that is most commonly used in the treatment of hydrocephalus is. तो हाइड्रोसेफेलस के ट्रीटमेंट में एक ट्रीटमेंट दिया जाता है, किसका शंट, कौन सा शंट है जो यूज़ किया जाता है? ऑप्शन में ventriculo arterial shunt, ventriculo peritoneal shunt, ventriculo pleural shunt या फिर नन ऑफ the above. तो जो हाइड्रोसेफेलस की कंडीशन है इसमें कौन सा शंट है जो यूज़ किया जाता है ट्रीटमेंट के तौर पर? तो हाइड्रोसेफेलस में क्या होता है कि वाटर का एक्यूमुलेशन हो जाता है कहाँ पर, ब्रेन में। तो उस फ्लूइड को, उस जो वाटर का एक्यूमुलेशन है उसको बाहर निकालने के लिए कोई ट्रीटमेंट तो दिया ही जाएगा, जिससे जो आईसीपी बढ़ रहा है उसको कम किया जाए, साथ ही साथ स्वेलिंग होगी उन सभी चीज़ों को कम किया जाए। बट मोस्टली हाइड्रो का मतलब होता है वाटर, सेफेलस किससे रिलेट करेगा आपके ब्रेन से। तो जो इसमें हाइड्रोसेफेलस में जब जो वाटर का एक्यूमुलेशन हो रहा है, कलेक्शन हो रहा है, फ्लूइड का बिल्डअप हो रहा है फ्लूइड, तो उसको बाहर निकालने के लिए कुछ ऐसे ट्रीटमेंट किए जाते हैं कि उस फ्लूइड को पूरा बाहर निकाला जाए। तो उसके ट्रीटमेंट के लिए क्या किया जाता है, एक शंटिंग प्रोसेस की जाती है।
जिसमें जो फ्लूइड है उसको ब्रेन से निकाल कर कहाँ पर लाया जाता है, पेरिटोनियम में, जो कि एब्डोमेन है, यहाँ पर लाया जाता है। तो जो मोस्टली वीपी शंटिंग ट्रीटमेंट यूज़ किया जाता है इसके लिए। ये देखिए यहाँ पर वेंट्रिकुलो पेरिटोनियल शंट, वीपी शंट में क्या किया जाता है कि एक जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, जनरली लेफ्ट वेंट्रिकल के यहाँ पर बिहाइंड द ईयर एक वॉल्व लगाया जाता है, जिसके थ्रू जो पूरा एक कैथेटर डाल के जो पूरा वाटर रहेगा वो कहाँ पर लाया जाता है, वो लाया जाता है एब्डोमिनल कैविटी में, पेरिटोनियल में। तो यहाँ पर जो मोस्ट कॉमन ट्रीटमेंट होता है हाइड्रोसेफेलस का वो क्या है, वेंट्रिकुलो पेरिटोनियल शंट। यदि थोड़ा बहुत फ्लूइड एक्यूमुलेट हुआ है तो मैनिटॉल दे दी जाती हैं, कुछ एंटी ऐसी मेडिसिन दी जाती हैं जिससे उस फ्लूइड को बाहर निकाला जाए। बट इन केस मेडिस-, मेडिसिन के ट्रीटमेंट से पेशेंट ठीक नहीं होता है तो कैसे ट्रीट किया जाता है इनको, वेंट्रिकुलो पेरिटोनियल शंटिंग के द्वारा और वीपी शंटिंग के द्वारा। ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो आप लोग इसको अच्छे से याद रखें। और वीपी शंटिंग क्या है, इस तरीके से भी आ सकता है। वीपी शंटिंग क्या है और ये किसको ट्रीट करने के लिए यूज़ होता है, तो ये मोस्ट कॉमन ट्रीटमेंट है, सबसे अच्छा ट्रीटमेंट है हाइड्रोसेफेलस को ट्रीट करने के लिए। जो वाटर एक्यूमुलेट हुआ है, इकट्ठा हुआ है, उसको बाहर निकालने के लिए इस तरीके से एक शंटिंग प्रोसेस के द्वारा क्या किया जाता है, जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, इनलार्ज लेफ्ट वेंट्रिकल रहेगा यदि, तो वहाँ पर एक कैथेटर डाल के जो पूरा एक शंट बनाया जाएगा, पैसेज बनाया जाएगा, जिसके थ्रू उस कैथेटर के थ्रू पूरा जो फ्लूइड रहेगा, वाटर रहेगा, उसको कहाँ पे लाया जाएगा, पेरिटोनियम में। नेक्स्ट है यहाँ पर the method used for administering medication into the ear is called. तो कौन सी मेथड है जो यूज़ की जाती है ईयर मेडिकेशन के लिए? यदि कान में दवाई डालनी है हमें तो कौन सी मेथड यूज़ की जाती है? ऑप्शन में है इनहेलेशन, इंस्टलेशन, इंजेक्शन या फिर इन्फिल्ट्रेशन। तो ऐसी मेथड जो ईयर में मेडिकेशन डालने के लिए यूज़ की जाती है वो क्या है, इंस्टलेशन। क्या है, ईयर और आइस में जो मेडिसिन डा-, डाली जाती हैं, इनसाइड एडमिनिस्टर की जाती है, उनको क्या कहा जाता है, इंस्टलेशन। इंजेक्शन का मतलब होता है कि मेडिसिन डायरेक्ट कहाँ दी जा रही है आपके लिए, वेंस में दी जा सकती है, सबक्यूटेनियस दी जा सकती है। बट इन्फिल्ट्रेशन का मतलब डिफरेंट होता है, इसमें वाटर कहाँ पर हो रहा है, सेल्स में, जो वाटर कहाँ पर आ, आएगा जाएगा सेल्स में। और इनहेलेशन में कोई भी ऐसी मेडिसिन जो किस, जो नोज से सीधे डायरेक्ट आपके लंग्स तक पहुंचाई जाएगी, इनहेल की जाएगी, तो किस में आएगा, इनहेलेशन में। तो यहाँ पर ईयर में जो मेडिसिन एडमिनिस्टर की जाएँगी उनको क्या कहा जाता है, instillation. Next is principle of interpersonal relationship include. तो इंटरपर्सनल और इंट्रापर्सनल रिलेशनशिप हमने पढ़ा है। तो इंटरपर्सनल जो, अ, रिलेशनशिप है इसका प्रिंसिपल क्या है, तो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप का जो प्रिंसिपल है इनमें से कौन सा है? तो ऑप्शन में गाइडिंग, काउंसलिंग, मोटिवेशन या फिर इम्पार्शियलिटी। तो जो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप होते हैं इनमें क्या होना चाहिए, या फिर दो या फिर दो ऐसे लोग इंटरपर्सनल में कौन से लोग आएंगे? ऐसे लोग जो एक ही चीज़ से बिलोंग करते हैं। इसमें आपके फैमिली फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, यहाँ पर आपकी कोई भी तरीके की फॉर्मेलिटी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप के प्रिंसिपल में से क्या आएगा? तो वो होगा, यहाँ पर एक्सेप्ट करके क्वेश्चन है, टाइपिंग के कारण ये प्रॉब्लम हो गई है। तो जो नहीं होगा वो क्या होगा? इम्पार्शियलिटी। इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में इम्पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए। बाकी आप गाइड कर सकते हैं, काउंसलिंग कर सकते हैं, मोटिवेट कर सकते हैं, बट जो आप नहीं कर सकते हैं वो क्या है? इम्पार्शियलिटी। किसी भी तरीके से आपको पार्शियलिटी नहीं करनी है। Next is which of the following is the reason for the development of hydramnios in a woman with gestational diabetes. तो यदि कोई मदर क्या है, उसको जेस्टेशनल डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है, तो उसके बेबी में सॉरी उसको जो हाइड्रोमनियास की कंडीशन डेवलप होती है तो उसका मोस्ट कॉमन रीज़न क्या होगा? ऑप्शन में increased transudation, fetal diuresis, absence of swallowing reflex in fetus या फिर हाइपरप्लासिया ऑफ ब्लड वेसल्स। तो हाइड्रोमनियास की कंडीशन है यदि किसी मदर को और साथ ही साथ उसको क्या है, जेस्टेशनल डायबिटीज़ भी है, तो हाइड्रोमनियास की कंडीशन में क्या होगा कि बहुत ज़्यादा एमनियोटिक फ्लूइड बिल्डअप हो जाएगा प्रेगनेंसी के टाइम पर। यदि ओलिगोहाइड्रोमनियास आता है तो उसमें क्या होगा, एमनियोटिक फ्लूइड क्या है, कम है। यदि हाइड्रोमनियास और पॉलीहाइड्रोमनियास आता है तो इसमें क्या होगा कि एमनियोटिक फ्लूइड बहुत ज़्यादा बिल्डअप हो रहा है प्रेगनेंसी में, तो इसका मोस्ट कॉमन रीज़न क्या होगा। साथ ही साथ मदर क्या है, डायबिटिक भी है, जेस्टेशनल डायबिटीज़ है उसको। ऑप्शन में है increase transudation, fetal diuresis, absence of swallowing reflex in fetus या फिर हाइपरप्लासिया ऑफ ब्लड वेसल्स। तो यदि हाइड्रोमनियास की कंडीशन डेवलप हुई है और मदर जेस्टेशनल डायबिटीज़ है तो इसका जो मेन रीज़न होगा यहाँ पर वो फीटल डायरेसिस होगा। फीटल डायरेसिस में क्या होगा कि जो फीटस की जो किडनी है वो ज़रूरत से ज़्यादा क्या कर रही हैं, बहुत ही ज़्यादा यूरिन है जो बना रही हैं और बाहर निकाल रही हैं। तो जो यूरिन ज़्यादा आ रही है, बेबी जो यूरिन ज़्यादा पास आउट कर रहा है फीटस, उसके कारण भी हाइड्रोमनियास की कंडीशन डेवलप हो सकती है। जो हाइड्रोमनियास का रीज़न एक इनमें से ये भी हो सकता है, फीटल डायूरेसिस, और साथ ही साथ मदर क्या है, जेस्टेशनल डायबिटीज़ है उसको। Next is a factor predisposing a person to nosocomial nosocomial pneumonia is. तो इनमें से एक कौन सा नोजोकोमियल नोजोकोमियल निमोनिया के लिए एक प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर हो सकता है? ऑप्शन में है oropharyngeal colonization due to mouth breathing, endotracheal intubation, use of nasogastric tube या फिर use of H two antagonist.
तो नोजोकोमियल निमोनिया का जो एक फैक्टर हो सकता है, स्पेशली क्या हो, पर्सन प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर के तौर पर भी रह सकता है। तो क्या होगा मेन रीजन इसके लिए, तो वो होगा endotracheal intubation. ET tube intubation के कारण भी बहुत ज़्यादा चांस रहेंगे नोजोकोमियल निमोनिया के होने के। नेजोकोमियल निमोनिया का मतलब है यहाँ पर हॉस्पिटल एक्वायर्ड निमोनिया। नेजोकोमियल का मतलब क्या होता है, हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन होता है। तो यहाँ पर कहा है कि निमोनिया है, तो हॉस्पिटल से ये निमोनिया आपको पहले से नहीं था बट हॉस्पिटल के कारण हुआ है। तो किसके कारण हो सकता है, ईटी इंट्यूबेशन के कारण। और जब भी क्वेश्चन आपको आता है कि हॉस्पिटल एक्वायर्ड या फिर नोजोकोमियल इन्फेक्शन कितने टाइम के बाद हो सकता है, तो आफ्टर 48 आवर के बाद, यदि आप डिस्चार्ज भी हो गए हैं इनके हॉस्पिटल से एडमिट होने के बाद से 48 आवर के बाद आपको ये नोजोकोमियल इन्फेक्शन और निमोनिया की कंडीशन हो सकती है। तो यदि नोजोकोमियल इन्फेक्शन बस पूछते हैं तो 48 से 72 घंटे आफ्टर एडमिट होने के बाद। और जो यहाँ पर कहा है कि नोजोकोमियल निमोनिया तो ईटी इंट्यूबेशन के कारण होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। Next is a 6 year old child is admitted with nephrotic syndrome, which is the significant nursing intervention to be done daily by a nurse. तो यदि कोई बच्चा दो छः साल का बच्चा नेफ्रोटिक सिंड्रोम की कंडीशन है, उसको हॉस्पिटल में एडमिट हुआ है, तो एज अ नर्स आप डेली उसके लिए क्या चीज़ें चेक करेंगे? ऑप्शन में है checking the temperature, monitoring intake output chart, measuring mid arm circumference या फिर चेकिंग कैपिलरी रिफिलिंग टाइम। तो यदि छः साल का बच्चा एडमिट हुआ है हॉस्पिटल में, नेफ्रोटिक सिंड्रोम की कंडीशन है, तो आप उसमें एज अ नर्स डेली क्या चेक करेंगे, उसका इंटेक आउटपुट चार्ट, क्योंकि उसको क्या प्रॉब्लम है, नेफ्रोटिक सिंड्रोम। तो यहाँ ऐसे केस में आपको सबसे आपकी जो फर्स्ट प्रायोरिटी होगी, या चाहे एडल्ट हो या बच्चा हो, उसमें आपके लिए यूरिन आउटपुट को चेक करना होगा। तो यहाँ पर इंटेक आउटपुट चार्ट को आपके लिए चेक करना होगा जब भी कोई किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम आपको पूछी जाती है तब। Next is the antidote used in iron toxicity is. तो यदि आयरन टॉक्सिसिटी हुई है, आयरन ओवरडोज हुआ है, तो कौन सी मेडिसिन दी जाएगी एज एन एंटीडोट के तौर पर कि उस आयरन टॉक्सिसिटी के इफेक्ट को कम कर पाए? ऑप्शन में एन एसिटाइल सिस्टीन, एट्रोपिन, चारकोल या फिर सेफ्रोक्सामाइन। तो जो एंटीडोट यूज़ किया जाएगा, आयरन टॉक्सिसिटी हुई है, आयरन ओवरडोज हुआ है, तो उसको ट्रीट करने के लिए, उसके इफेक्ट को कम करने के लिए, तो वो होगा डिफ्रॉक्सामाइन। क्या होगा? डिफ्रॉक्सामाइन। और चारकोल है जिसको यूनिवर्सल एंटीडोट माना जाता है। यदि आपसे एग्जाम में पूछते हैं कि चारकोल जो यूनिवर्सल एंटीडोट है वो क्या है, वो है चारकोल। तो यहाँ पर आयरन टॉक्सिटी हुई है तो उसको कैसे ट्रीट करेंगे आप, डिफ्रॉक्सामाइन के द्वारा।
Next is yellow colour code is used for which type of hospital waste. तो येलो कलर कोड है जो बायोमेडिकल वेस्ट के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन है यहाँ पर। तो बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट के तहत यदि येलो कलर कोड आपने यूज़ किया है हॉस्पिटल वेस्ट के लिए तो इसमें किस टाइप का वेस्ट रखा जाएगा? ऑप्शन में ग्लासवेयर, बॉडी पार्ट्स, प्लास्टिक या फिर शार्प्स। तो जो येलो कलर कोड होगा इसमें हमेशा एनाटॉमिकल वेस्ट ही रखा जाता है। कौन सा वेस्ट रखा जाएगा? एनाटॉमिकल वेस्ट। तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन के हम जाएँ तो क्या होगा? बॉडी पार्ट्स। हमेशा हर एक Nursing exams में दो या तीन क्वेश्चन बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट से आते हैं, तो वो आप प्रिपेयर करें। ज़रूरी नहीं है कि आपसे सीधा येलो बैग पूछे, रेड पूछ सकते हैं, ब्लू पूछ सकते हैं या फिर ब्लैक पूछ सकते हैं। तो आपको ये सभी कलर कोड है जो याद रखने होंगे कि हॉस्पिटल वेस्ट में कौन से कलर कोड को किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। Next is which of the following sites is recommended for adults as a safe site for the majority of intramuscular injection. तो एडल्ट में आईएम इंजेक्शन के लिए, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के लिए सेफ साइट कौन सी है? ऑप्शन में vastus lateralis site, ventrogluteal site, dorsal gluteal site या रेक्टस फीमोरिस। तो यदि किसी एडल्ट में इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन एडमिनिस्टर किया जाना है तो जो बेस्ट साइट होगी वो होगी वेंट्रोग्लूटियल साइट। कौन सी? Ventrogluteal site. यदि इन्फेंट इन्फेंट में पूछते तब होती वास्टस लेटरलिस, बट एडल्ट में पूछा है तो क्या होगी? Ventrogluteal site. यहाँ पे आपके दो क्वेश्चन क्लियर हो जाते हैं कि यदि एडल्ट में पूछते हैं तो वेंट्रोग्लूटियल साइट, और यदि less than two year old के बच्चों में पूछते हैं तो वास्टस लेटरलिस मसल्स है जहाँ पर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन है जो बच्चों में दिए जाते हैं। Next is what is an example of an objective data. तो दो टाइप का डेटा होता है, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव डेटा, जो नर्सिंग असेसमेंट की प्रोसेस होती है उसमें। तो यहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव डेटा का जो एग्जाम्पल है वो बताना है। ऑप्शन में itching, nausea, feeling of worry या फिर डिसकलरेशन ऑफ द स्किन. तो जो यहाँ पर ऑब्जेक्टिव डेटा होगा वो कौन सा होगा? वो discolouration of the skin. Objective का मतलब है as a doctor, as a nurse आपने वो चीज़ ऑब्जर्व की है, उसके बॉडी के ऊपर यदि आपने कोई निशान देखे हैं, मार्क्स देखे हैं, तो ये किस में आएगा? ऑब्जेक्टिव डेटा में। और यदि जो चीज़ें पेशेंट खुद से बता रहा है, एक्सप्लेन कर रहा है, तो वो किस में आएंगे? सब्जेक्टिव डेटा में। तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन यहाँ पर जो आंसर होगा वो डिस्कलरेशन ऑफ द स्किन. यहाँ पर ये देखिए ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव डेटा में से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो आपको ओ से यहाँ पे आप सिंपल सा फंडा यूज़ कर सकते हैं। वो मतलब ऑब्जर्व करना, आप जो चीज़ें देख रहे हैं उस पेशेंट में वो चीज़ें आप जो भी ये चीज़ें आपने मेज़र की हैं, वेरीफाइड की हैं, वो चीज़ें आप क्या कह सकते हैं, ऑब्जेक्टिव डेटा में आएंगी। और जो पेशेंट खुद से बताएगा वो चीज़ें, पेशेंट यदि कह रहा है उसको ईचिंग हो रही है, टेंशन हो रही है, नोजिया फील हो रहा है, तो ये सब उसकी क्या है फीलिंग्स है, वो आपको एक्सप्लेन करेगा ये चीज़ें, तो ये किसमें आएंगी, सब्जेक्टिव डेटा में। बट एज अ पेशेंट इस चीज़ को वेरीफाई नहीं कर सकता है, बट वो अपना जो एक्सपीरियंस है, डर है, पेन है, वो चीज़ें यहाँ पे बता सकता है। तो ये किसमें आएंगे, सब्जेक्टिव डेटा में। तो आप एक याद रखें, ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है जो चीज़ आप ऑब्जर्व कर रहे हो, सब्जेक्टिव का मतलब जो चीज़ें पेशेंट आपको बता रहा है। Next is the pattern of behaviour expected of an individual in a certain group और situation is referred to as. तो ऐसे बिहेवियर जो किसी इंडिविजुअल से आप एक्सपेक्ट करते हैं किसी ग्रुप के लिए या फिर किसी सिचुएशन के लिए, तो ये क्या कहलाएगा? ऑप्शन में social role, social system, institution या फिर स्टेटस। तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं या आपके जो एम्स के प्रीवियस पेपर रहे उन्हीं में से एक एक दो दो क्वेश्चन करके कलेक्ट किए गए हैं, ताकि आपको जो previous specially central government exam होते हैं तो उनमें किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो इस तरीके का पैटर्न ऑफ बिहेवियर क्या कहलाएगा, सोशल रोल। क्या कहलाएगा, social role. Next is the concept of health which emphasized that health is a sound mind in a sound body, in a sound family, in a sound environment is. तो हेल्थ का ये जो कॉन्सेप्ट है जिसमें कहा गया है कि sound sound mind in a sound body and sound family in a sound environment. आपका जो शांत दिमाग है वो शांत शरीर में रहेगा और शांत फैमिली, जो अच्छी फैमिली है वहाँ पर अच्छा एनवायरनमेंट रहेगा। तो किस कॉन्सेप्ट, हेल्थ कॉन्सेप्ट का पार्ट है? ऑप्शन में psychological concept, physical concept, holistic concept या फिर इकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट बताया गया sound mount, sound mind in a sound body in a sound family environment is, तो ये किसका कॉन्सेप्ट है? होलिस्टिक कॉन्सेप्ट। क्या है यहाँ पर? Holistic concept. Next is inferior vena cava opens into the, तो दो वेना कैवा है, superior and inferior vena cava. तो इंफीरियर वेना कैवा है कहाँ पर ओपन होती है? ऑप्शन में right atrium, left atrium, left ventricle या फिर राइट वेंट्रिकल। तो जो इंफीरियर वेना कैवा है इसका जो पार्ट ओपन होता है कहाँ पर होता है? राइट एट्रियम में। यहाँ पर इमेज से आपको इजीली समझ में आएगा। इंफीरियर वेना कैवा कहाँ पर ओपन होती है? ये ओपन होती है राइट एट्रियम में। यहाँ पर सुपीरियर वेना कैवा भी upper part of the right atrium में ओपन होती है और इंफीरियर वेना कैवा भी ओपन कहाँ पर होती है? लोअर पार्ट में। यदि आपको पार्ट के पार्ट से क्वेश्चन पूछते हैं तो आपको बताना है superior vena cava right atrium के अपर पार्ट में ओपन होती है और inferior vena cava right atrium का लोअर पार्ट है वहाँ पर ओपन होगी। तो यहाँ पे आपको इमेज दी हुई है, इससे आपको इजीली समझ में आ सकता है। कुछ कुछ क्वेश्चन में इमेज भी दी हुई है जैसे आपको समझना इजी रहे।
Next is which among the following is a complication of spinal anaesthesia. तो यदि किसी को स्पाइनल एनेस्थीसिया दिया जाता है तो उसका जो कॉम्प्लिकेशन है वो क्या होगा? ऑप्शन में डिस्निया, हाइपरटेंशन, टैकीकार्डिया या फिर हाइपोटेंशन। जो मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन होता है स्पाइनल एनेस्थीसिया का वो होता है हाइपोटेंशन। क्या होता है? हाइपोटेंशन। यहाँ पर दो तरीके के कॉम्प्लिकेशन बताए गए हैं, स्पाइनल के और एपिड्यूरल के। तो कॉमन और रेयर क्या रहेंगे? तो जो स्पाइनल एनेस्थीसिया के लिए कहा गया है, तो स्पाइनल एनेस्थीसिया में जो तुरंत आपके लिए जो कॉम्प्लिकेशन देखने को मिलेंगे, हाइपोटेंशन होगा, कभी-कभी टॉक्सिटी भी हो सकती है, हाई ब्लॉकेज भी हो सकता है ओकेजनली, बट चांसेस कम होते हैं। तो यहाँ पर स्पाइनल एनेस्थीसिया का जो मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन है वो क्या है? हाइपोटेंशन। यदि एपिड्यूरल में पूछते हैं तो एपिड्यूरल में हाइपोटेंशन की जगह हाइपरटेंशन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, बट एग्जाम में स्पाइनल एनेस्थीसिया आता है तो आपको मार्क करना होगा hypotension. Next is the extreme softening of the cervix the first trimester is known as. तो सर्विक्स का फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होना क्या कहलाएगा? ऑप्शन में है Osiander sign, Goodell sign, Chadwick sign या फिर पिकाचे साइन। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर इन प्रेगनेंसी यदि सर्विक्स और वेजाइना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है तो बहुत ज़्यादा वेस्कुलराइजेशन के कारण एक कंडीशन होने लगती है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? गॉडेल साइन। ये सभी क्या है? प्रोबेबल साइन और प्रिजम्पटिव साइन ऑफ प्रेगनेंसी हो सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर यदि फर्स्ट ट्राइमेस्टर में पूछते हैं extreme softening of the cervix, that means ये क्या है? गॉडेल साइन। और ये यहाँ पर जो साइन दिए हुए हैं ये सभी प्रेगनेंसी में होने वाले साइन हैं। Next is the amount of elemental iron in one tablet for mothers is. तो एक जो आयरन की टैबलेट होती है उसमें एलिमेंटल आयरन का जो कंपोजिशन है वो कितना होता है? ऑप्शन में 50 म्यूजी, 50 एम जी, 60 एम जी या फिर 60 यू जी। तो यहाँ पर जो एलिमेंटल आयरन होता है एक आयरन की टैबलेट में जो मदर्स को दी जाती है प्रेगनेंसी में, तो उसमें कितना एलिमेंटल आयरन होता है? 60 एम जी, 60 एम जी आयरन है जो एक आयरन की टैबलेट होती है उसमें जो एलिमेंट्री आयरन होता है वो कितना होता है? 60 एम जी। और आयरन का जो मोस्टली एब्जॉर्प्शन होता है वो कहाँ पर होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूडेनम पार्ट में। Next is the drug of choice to combat magnesium sulphate toxicity is. तो एम जी एस ओ फोर की यदि टॉक्सिटी होती है, ओवरडोज होता है, तो कौन सी मेडिसिन को एज अ एंटीडोट के तौर पर यूज किया जाएगा?
ऑप्शन में calcium gluconate, potassium sulphate, sodium bicarbonate या फिर सोडियम क्लोराइड और NaCl। तो जो ड्रग ऑफ चॉइस रहेगी MgSO4 टॉक्सिटी के लिए, मैग्नीशियम सल्फेट ओवरडोज होता है यदि किसी में, तो कौन सी मेडिसिन दी जाएगी? तो वो होगी कैल्शियम ग्लूकोनेट। कैल्शियम ग्लूकोनेट को एज एंटीडोट के तौर पर यूज़ किया जाता है। और MgSO4 को किसके लिए ट्रीट करने के लिए दिया जाता है? एक्लेम्सिया के पेशेंट को ट्रीट करने के लिए। दो क्वेश्चन क्लियर रखें। मैग्नीशियम सल्फेट दिया जाता है यदि पेशेंट को एक्लेम्सिया और प्री एक्लेम्सिया हुआ हो, और यदि मैग्नीशियम सल्फेट का ओवरडोज हो जाता है, टॉक्सिटी हो जाती है, तो उसको कम करने के लिए calcium gluconate as an antidote के तौर पर यूज़ किया जाता है। Next is a wound where the skin layers have been scraped off is termed as. तो वुंड है जो एक घाव है जिसमें स्किन की लेयर क्या हो गई है, स्क्रैप्ड हो गई हो, अपनी जगह से छिल गई हो, थोड़ी सी दूर हो गई हो, तो उसके लिए क्या टर्म यूज़ किया जाएगा? ऑप्शन में है इंसीजन, पंचर, लेसरेशन या फिर एब्रेशन। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन में कंफ्यूज नहीं होना है, लेसरेशन और एब्रेशन में। तो स्किन लेयर क्या हो गई है, स्क्रैप्ड हो गई है, तो उसके लिए टर्म यूज़ किया जाएगा वो होगा एब्रेशन। लेसरेशन में डीप आपके लिए जो स्किन है वहाँ पर डीप कट टाइप से लगेगा, बट एब्रेशन में ओनली स्किन की जो लेयर है वो स्क्रैप्ड होगी और बाकी इंसीजन है जो ऐसे इस तरीके से आपको नहीं होगा, वो डॉक्टर ही कर पाएंगे आपके लिए और पंचर भी वही करेंगे। बट यहाँ पर स्क्रैप्ड सॉरी लेसरेशन और एब्रेशन में ही माइनर सा डिफरेंस है कि स्किन लेयर यदि स्क्रैप्ड हुई हो तो एब्रेशन, और यदि डीप कट टाइप से हुआ हो तो वो क्या है, laceration. Next is an immunologic reaction to a drug to which a person has already been sensitized is known as. किसी भी ड्रग का कुछ इस तरीके का इम्यूनोलॉजिक रिएक्शन जो पर्सन ऑलरेडी उस चीज़ से उसको सेंसिटिविटी हो तो वो क्या कहलाएगा? ऑप्शन में drug allergy, drug tolerance, drug intolerance या फिर ड्रग टॉक्सिटी। तो यहाँ पर जो सेंसिटिविटी पहले से ही है उस पर्सन को उस ड्रग को लेके, तो ये क्या है, ड्रग एलर्जी। क्या है, ड्रग एलर्जी। ड्रग टॉलरेंस का मतलब है कि कोई भी मेडिसिन यदि आप लेते हैं तो वो किस तरीके से आपकी बॉडी पे अफेक्ट करती है, आप उसको किस तरीके से टॉलरेट कर पाते हैं। जैसे कि कोई शराब पीता है और उसको उस चीज़ की आदत है तो वो शराब के ज़्यादा डोज में भी अच्छे तरीके से उसको टॉलरेट कर पाएगा। इंटॉलरेंस का मतलब यहाँ पर वो होगा कि आप उस चीज़, आपको किसी भी मेडिसिन के झेलने की क्षमता ज़्यादा है ही नहीं। और ड्रग टॉक्सिटी का मतलब है कि कोई भी मेडिसिन का ओवरडोज होना। तो यहाँ पर क्वेश्चन था कि इम्यूनोलॉजिक रिएक्शन होता है किसी ड्रग का, या वो पर्सन ऑलरेडी उस चीज़ से सेंसिटाइज्ड है, उसको सेंसिटिविटी है उस चीज़ से, तो क्या होगा, drug allergy.
Next is digoxin is in. तो डिगॉक्सिन क्या है? Cardiac glycosides, thrombolytic agents, calcium channel blockers या फिर एंटी एंजाइना ड्रग। तो डिगॉक्सिन है क्या है? डिजिटैलिस एजेंट है, कार्डियक ग्लाइकोसाइड्स है। यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? Cardiac glycosides. Next is the abnormal condition in which the umbilicus is inserted through the membrane is known as. तो ऐसी एबनॉर्मल कंडीशन जिसमें क्या हुआ हो, अम्बिलिकस है जो कहाँ से इंसर्ट हुई हो, मेम्ब्रेन से, तो ये क्या कहलाएगा? वेलामेंटस, मेटलडोर, सक्सिनेट्रेट या फिर मार्जिनल। तो ऐसी एबनॉर्मल कंडीशन जिसमें अम्बिलिकस का जो इंसर्शन है, इंसर्ट है, वो कहाँ से हुई हो, मेम्ब्रेन से, सेंटर पार्ट से ना होके मेम्ब्रेन से इंसर्ट हुई है, तो ये क्या कहलाएगा? Velamentous insertion of cord. Normally है जो अम्बिलिकस कॉर्ड सेंटर पार्ट से अटैच होगी, बस वेलामेंटस इंसर्शन में क्या होगा कि ये कॉर्ड कहाँ से होगी, जो मेम्ब्रेन है प्लेसेंटल मेम्ब्रेन, वहाँ से इंसर्ट होगी। नेक्स्ट है यहाँ पर the index for finding effectiveness of contraception is. तो कौन सा इंडेक्स है जो यूज़ किया जाएगा कॉन्ट्रासेप्शन की इफेक्टिवनेस को फाइंड आउट करने के लिए? ऑप्शन में Pearl index, Broca index, Lorentz या फिर पॉन्डरल इंडेक्स। तो कॉन्ट्रासेप्टिव फेलियर को फाइंड आउट करने के लिए, इफेक्टिवनेस को पता करने के लिए इंडेक्स यूज़ किया जाता है वो है पर्ल इंडेक्स। इसमें क्या किया जाता है कि कॉन्ट्रासेप्टिव की एफिकेसी, उसको नंबर ऑफ प्रेगनेंसी कितनी हुई है यदि कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड फेल हुई है तो, और कितने कपल हैं जो रिस्क के तौर पर, रिस्क ऑफ प्रेगनेंसी के तौर पर उनमें प्रेगनेंसी हुई हो, अनवांटेड प्रेगनेंसी कंसीव हो गई हो, उनने इवन कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यूज़ की है तब भी। यहाँ पर number of contraceptive failures per 1000 women year of exposure. यहाँ पर क्या किया जाता है कि total number of accidental pregnancy into 100 divided by total month of exposure. तो यहाँ पर total number of contraceptive failure को पर 100 वुमेन ईयर में कितनी जो फेलियर रेट रही है इसकी, वो फाइंड आउट किया जाता है किससे, पर्ल इंडेक्स से। Next is an 18 month old child was brought to the well baby clinic for booster dose of DPT vaccine. Which among the following muscle is preferred by the nurse to administer vaccine? तो DPT का जो बूस्टर डोज दिया जाना है किसी बच्चे को, जनरली 4 टू 6 ईयर की एज में दिया जा, कभी कभी जो वैक्सीन है यहाँ पर कहा है 18 मंथ के लिए पूछा गया है जो DPT का, अभी पेंटावैलेंट करके दिया जाता है, पूरा डोज दिया जाता है। तो 18 मंथ का जो बच्चा है लाया गया है, वन एंड हाफ ईयर ओल्ड बच्चा है, वेल बेबी क्लिनिक में लाया जाता है, बूस्टर डोज होना है उसका DPT वैक्सीन का। तो DPT वैक्सीन इंट्रामस्कुलर रूट से दी जाती है, तो बच्चे में कौन सी मसल प्रेफर की जाएगी? क्वेश्चन आपको बहुत ही इजी है। DPT वैक्सीन इंट्रामस्कुलर रूट से दी जाती है, 18 महीने के बच्चे में बूस्टर डोज दिया जाना है, तो कौन सी मसल है जो प्रेफर की जाएगी? ऑप्शन में वेंट्रोग्लूटियल, डेल्टॉइड, वास्टस लेटरलिस या फिर डोर्सोलेटरल। तो अभी हमने स्टार्टिंग में क्वेश्चन पढ़ा था कि एडल्ट में इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन कहाँ दिए जाते हैं? वेंट्रोग्लूटियल में। और यदि बच्चों की बात आती है लेस देन 2 ईयर एज तो कहाँ दिए जाते हैं? वास्टस लेटरलिस मसल्स में। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? C. Next is while preparing a patient for surgery who has diabetes mellitus, the nurse should be aware of which of the following potential surgical risk associated with this disease. यदि किसी पर्सन को सर्जरी के लिए प्रिपेयर किया जाना है और वो ऑलरेडी उसको डायबिटीज़ मेलाइटिस की कंडीशन है, तो एज अ नर्स आपको किस पोटेंशियल सर्जिकल रिस्क के लिए रेडी रहना होगा, किस डिसीज़ के कारण क्या रिस्क है जो हो सकता है। ऑप्शन में है respiratory depression from anaesthesia, fluid and electrolyte imbalance, poor wound healing या फिर altered metabolism and excretion of drugs. तो यदि आपको ये चीज़ें याद रखनी है कि सर्जरी के बाद पेशेंट को कौन सी कंडीशन डेवलप हो सकती है, क्या चीज़ आपको अपने माइंड में रखनी है कि सर्जिकल रिस्क क्या हो सकती है, तो यहाँ पर जितने भी डायबिटिक मेलाइटिस के पेशेंट होते हैं यदि उनमें छोटा सा भी वुंड हो जाता है तो उसको क्या घाव भरने में, हील होने में बहुत टाइम लगता है। और ऐसा क्यों होता है? पुअर ऑक्सीजन और ब्लड की सप्लाई के कारण। यही एक मेन रीज़न है जिसके कारण जो भी आपने इवन आपने कम्युनिटी में, अपनी सोसाइटी में जो भी डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनमें भी छोटा सा भी कट हो जाए तो उस घाव को भरने के लिए बहुत टाइम लग जाता है as compare to normal person के। तो यही मेन रीज़न है कि प्रॉपर ऑक्सीजन और ब्लड सप्लाई ना हो पाने के कारण पुअर वुंड हीलिंग होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। Next is the condition where the uterus turns inside out is known as. ऐसी कंडीशन जिसमें क्या हो जाए, यूट्रस है जो अंदर की तरफ ही टर्न हो जाए, तो ये क्या कहलाएगा? ऑप्शन में एंटीवर्जन, इनवर्जन, प्रोलैप्स या फिर रेट्रोवर्जन। तो यदि यूट्रस इनसाइड आउट मतलब कि अंदर की तरफ ही क्या हो रही हो, टर्न हो रही है, तो ये क्या कहलाएगा? एंटीवर्जन, एंटीफ्लेक्शन तो क्या है, यूट्रस की जो नॉर्मल पोजीशन है वो है। तो यहाँ पर यूट्रस अंदर की तरफ ही टर्न आउट हो रही है तो ये क्या है, इन्वर्जन। प्रोलैप्स का मतलब है कहाँ पर यदि बाहर की तरफ है जो यूट्रस जाती है, वेजाइना के थ्रू बाहर की तरफ आ जाती है तो प्रोलैप्स, और इसमें फिर अलग-अलग डिग्री हैं जो मानी जाती हैं। But uterus turns inside out, that means it's a inversion of uterus. Next is the majority of the blood is supplied to the large intestine by which of the following arteries.
तो लार्ज इंटेस्टाइन के लिए सबसे ज़्यादा ब्लड की सप्लाई कौन सी आर्टरी से होती है? ऑप्शन में inferior mesenteric, coeliac trunk, superior mesenteric या फिर एंटीरियर मेसेंट्रिक। तो सबसे ज़्यादा ब्लड की सप्लाई है जो लार्ज इंटेस्टाइन में होती है वो होती है सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी के द्वारा। किसके द्वारा? सुपीरियर मेसेंट्रिक आर्टरी के द्वारा। Next is a person has run away from home adopting a new identity with complete amnesia about his earlier life, this disorder is known as. यदि कोई पर्सन अपने घर से आया है और उसने अपनी नई पहचान, नई आइडेंटिटी रख ली है, उसको अपना पिछला पास्ट में कुछ भी याद नहीं है, बस तो अपनी जो करंट में चीज़ें चल रही हैं वही चीज़ें याद हैं, तो ये कौन सा डिसऑर्डर कहलाएगा? ऑप्शन में conversion disorder, multiple personality disorder, dissociative fugue या फिर डिसोसिएटिव एमनेसिया। यदि कोई पर्सन अपने घर से दूर आया है, उसने अपनी नई आइडेंटिटी, नई पहचान रख ली है, किसके कारण उसके साथ ऐसा हुआ है? क्योंकि वो अपनी पुरानी पिछली सभी चीज़ें भूल गया है, वो अपनी उसने नई चीज़ों को अडॉप्ट कर लिया है, तो ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा डिसोसिएटिव फ्यूग। डिसोसिएटिव एमनेसिया का मतलब होता कि उसको बीच की, उसकी लाइफ में कुछ जो बीच में ऐसी चीज़ें हुई हैं वो याद नहीं है, बाकी सब याद है, तो वो होगा डिसोसिएटिव एमनेसिया में। बट उसको पिछला कुछ भी याद नहीं है तो क्या आएगा? डिसोसिएटिव फ्यूग में। बट डिसोसिएटिव एमनेसिया में उसको थोड़ा बहुत अपना पिछला कुछ याद रहेगा, वो अपनी न्यू आइडेंटिटी, नई पहचान नहीं बना पाएगा क्योंकि उसको अपने पास्ट की चीज़ें याद रखेंगी। बट डिसोसिएटिव फ्यूग में उसको अपना पुराना कुछ भी याद नहीं रहेगा। Next is a person changing the subject और cracking joke in an attempt to compensate for defects by using strategies to avoid demonstrating failures in intellectual performance is termed as. तो एक ऐसा आदमी जो हर एक चीज़ पर जोक क्रैक कर रहा हो, अपने किसी अच्छी चीज़ को छुपाने के लिए, कुछ चीज़ें जो फेलियर हुए हैं उसकी लाइफ में उन चीज़ों के लिए वो कुछ जोक क्रैक कर रहा हो, तो किस टाइप की परफॉर्मेंस कहलाएगी? ऑप्शन में thought insertion, catastrophic reaction, sundowner syndrome या फिर अफेक्टिव इम्पेयरमेंट। तो ये चीज़ें क्या कहलाएंगी? अफेक्टिव इम्पेयरमेंट, क्योंकि वो क्या कर रहा है, अपनी कुछ चीज़ों को छुपाने के लिए उसने एक स्ट्रेटजी बनाई है कि उसको कुछ चीज़ें अपनी छुपानी है, अवॉइड करनी है, तो ये किस तरीके का इम्पेयरमेंट हो गया? हो गया affective impairment. Next is a limit for registering birth birth is within. तो जन्म को कितने दिनों के अंदर रजिस्टर करवा लेना चाहिए? ऑप्शन में 21 डेज, 14 डेज या फिर 10 डेज या फिर 7 डेज। तो according to birth and death registration act 1969 को जो आया था उसके अकॉर्डिंग जन्म और मृत्यु विद इन 21 दिनों के अंदर रजिस्टर करवा लेनी चाहिए। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? A 21 days.
Next is a 2-year-old child with anorectal malformation underwent posterior sagittal anorectoplasty. Which of the following needs to be emphasized by the nurse upon the discharge? तो यदि किसी 2 साल के बच्चे को एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन के लिए कोई सर्जरी हुई है जिसका नाम क्या है, पोस्टीरियर सजाइटल एनोरेक्टोप्लास्टी। तो यदि किसी 2 साल के बच्चे की सजाइटल एनोरेक्टोप्लास्टी हुई है, जब वो डिस्चार्ज हो रहा है तो डिस्चार्ज के टाइम पर एज अ नर्स आप उसके लिए क्या चीज़ें, उसके पेरेंट्स के लिए क्या चीज़ें करेंगे बताएंगे, या फिर आप उसके डिस्चार्ज के टाइम पर क्या चीज़ें कर सकते हैं। ऑप्शन में है advise on immunization, monitor intake and output, measure head circumference regularly, या फिर रेगुलर एनल, एनल डायलिटेशन। तो यहाँ पर यदि 2 साल के बच्चे की एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन रहा है तो उसको करेक्ट करने के लिए सर्जरी सजाइटल एनोरेक्टोप्लास्टी, इसमें जो एनल एरिया है उसको ओपन किया जाता है। तो इस यदि ये सर्जरी हुई है डिस्चार्ज के टाइम पर आपको क्या चीज़ें करनी होंगी कि रेगुलर एनल डायलिटेशन आपको चेक करवाना होगा। तो आप उसके पेरेंट्स को भी ये चीज़ बता सकते हैं और आप भी उस टाइम पर चेक कर सकते हैं regular anal dilatation. Next is the major neurotransmitter involved in the occurrence of obsessive compulsive disorder. तो OCD में कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर है जो डिस्टर्ब होता है? ऑप्शन में सीरोटोनिन, एसिटाइलकोलिन, एपिनेफ्रिन या फिर डोपामाइन। तो OCD में और जो डिप्रेशन होता है इसमें एक ही, अ, जो न्यूरोट्रांसमीटर है जिस-, जो डिस्टर्ब होता है तो वो क्या है, सीरोटोनिन। क्या है, serotonin. Next is following are clinical feature of organ phosphorus poisoning except. तो यदि किसी ने ऑर्गो, ऑर्गन फास्फोरस पॉइजनिंग ले लिया है, जहर खा लिया है, जनरली ये एग्रीकल्चर में यूज़ होता है, तो उसके सभी हैं जो क्लिनिकल फीचर देखने को मिलेंगे किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में salivation, hyperventilation, bronchospasm, pinpoint pupil. तो ऑर्गन फास्फोरस पॉइजनिंग में सभी क्लिनिकल फीचर देखने को मिलेंगे, बट जो नहीं होगा वो होगा हाइपरवेंटिलेशन। तो यहाँ पर ऑर्गन फास्फोरस है जो क्या है, एग्रीकल्चर में यूज़ होने वाला एक एज एन पेस्टिसाइड के तौर पर यूज़ किया जाता है। यदि इसको कोई भी पी ले तो क्या होगा, यदि मस्कराइन सिम्टम पूछे जाते हैं तो वो होंगे salivation, lacrimation, urination, defecation, GI cramping होगा और एमेसिस वॉमिटिंग होगी। बट निकोटिनिक पूछे जाते हैं तो होगा muscle cramp, tachycardia, weakness, twisting या फिर फैसिकुलेशन। बट यहाँ पर कहा है कि सभी हैं किसी एक को छोड़कर, तो वो क्या होगा, हाइपर वेंटिलेशन जो नहीं होगा। डायरिया भी हो सकता है, वॉमिटिंग भी होगी, पिन पॉइंट प्यूपिल होगा, ब्रोंकोस्पाज्म होगा, लार आएगी बहुत ज़्यादा, बट जो नहीं होगा वो क्या होगा, हाइपर वेंटिलेशन।
Next is, as per American Heart Association 2015 guidelines, in a single rescuer CPR for an infant, the ratio of respiration to compression is. 2015 की अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन की गाइडलाइन के द्वारा सिंगल रेस्क्यूअर है यदि सीपीआर देता है किसी इन्फेंट को तो रेस्पिरेशन टू कंप्रेशन का रेशियो कितना होना चाहिए? ऑप्शन में two by fifteen, one by three, two by twenty या फिर two by thirty. Single rescuer CPR देता है यदि इन्फेंट में तो रेशियो होना चाहिए two by thirteen. Next is, एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आपको देना है। Which among the following surgical procedure should a nurse prepare for soon after a patient is admitted with possible ruptured of ectopic pregnancy? तो कौन सी सर्जरी की जाएगी यदि पेशेंट एडमिट हुआ हो, उसको क्या हुआ हो, रप्चर एक्टोपिक प्रेगनेंसी की सिचुएशन में लाया गया है हॉस्पिटल, तो आप कौन सी सर्जरी के लिए प्रिपेयर करेंगे? ऑप्शन में है डायलिटेशन एंड क्यूरेटेज, डीएनसी कहा जाता है इसको, ऊफोरेक्टोमी, एवाक्यूएशन ऑफ फीटस या फिर हिस्टेरेक्टोमी। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देना। आई होप आपको ये सीरीज़ अच्छी लगी हो तो लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। कल हम सेम टाइम पर न्यू सीरीज़ के साथ आते हैं। So guys, thank you for watching us. Bye bye, good night.